Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टू और ये है अपना Worksheet 1। और यहाँ पे कहा गया है find the positive value of the variable for which the given equation is satisfied. Okay, तो पॉजिटिव वैल्यू हमको दिखाना है यहाँ पे किसका, तो वेरिएबल का। और चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। और इसके पहले जो क्वेश्चन नंबर वन है उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे ना, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने वाले हैं। तो ये देखिए हमारा अभी जो ये फोर है ना, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री माइनस एक्स स्क्वायर से। तो हम यहाँ पे लिखेंगे four multiplied by three minus x square, right. और इधर से हमारा माइनस थ्री का मल्टीप्लिकेशन होगा, ये है eight plus x square. Okay, चलिए अब देखिए यहाँ पे कैसे मल्टीप्लिकेशन होता है। तो दोनों ही टर्म से मल्टीप्लिकेशन होगा, ये आप ध्यान रखेंगे, है ना। यहाँ पे आपका थ्री है और ये एक्स स्क्वायर है, दोनों ही टर्म से आपको मल्टीप्लाई करना है फोर से। तो ये आपके पास क्या बन जाता है, यहाँ पे ट्वेल्व और ये हो जाता है आपका फोर एक्स स्क्वायर, राइट। अब देखिए राइट साइड भी आप सेम करेंगे, तो यहाँ पे आपका एट थ्री जा क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फोर माइनस में, और ये माइनस में हो जाएगा आपका थ्री एक्स स्क्वायर। चलिए अब यहाँ पे जो वेरिएबल वाले टर्म्स है, यानी जिसमें x है, उसको हम एक तरफ रखने वाले हैं, ठीक है। तो आइए हम रख देते हैं। अभी हमारे पास क्या हो जाता है, ये तो पहले माइनस फोर एक्स स्क्वायर यहाँ पर है, ये माइनस थ्री एक्स स्क्वायर को इधर लाते हैं तो ये हमारा प्लस में हो जाता है और ये प्लस थ्री एक्स स्क्वायर बन गया। यहाँ पे माइनस ट्वेंटी फोर है, इसको हम ट्वेल्व को हम राइट साइड लेके जाएंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस में ट्वेल्व हो जाएगा, चूँकि यहाँ पे प्लस है। ओके, अब देख सकते हैं ये हमारा प्लस माइनस है, डिफरेंट साइन है, तो सब्ट्रैक्ट होगा। तो सब्ट्रैक्ट होने के बाद यहाँ पे क्या मिलता है, एक्स स्क्वायर। ओके, क्यों, चूँकि यहाँ पे फोर एक्स है और ये थ्री एक्स है। अब देखिए यहाँ पे साइन, तो साइन आपका ये प्लस है ये माइनस है, बड़ा वाला नंबर जो है वो माइनस में है, इसके लिए आपको यहाँ पे माइनस पुट करना है। ओके, और ये दोनों सेम साइन है, तो सेम साइन के केस में आपको क्या करना है, ऐड कर देना है। तो यहाँ पे आपका ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद यहाँ पे आता है थर्टी सिक्स, और ऐड होने के बाद आपको साइन चेंज नहीं करना है, सेम रखना है। ओके, चलिए नेक्स्ट स्टेप पे हमारे पास क्या आता है, ये देखिए पहले तो माइनस से माइनस हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, ये जो है माइनस से माइनस हमारा कैंसिल आउट हो जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या बच जाता है, x square is equal to thirty six, right. तो आगे देखिए हम यहाँ पे क्या नोट करेंगे, हम यहाँ पे नोट कर सकते हैं ये तो हमारा x का होल स्क्वायर हो जाएगा, और ये जो हमारा थर्टी सिक्स है इसको हम लिख सकते हैं सिक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं x is equal to कितना आता है, सिक्स। देयरफॉर हमारे पास यहाँ पे आ जाता है x is equal to six. Okay, तो यहाँ पे हम लोग नोट कर देते हैं आंसर। तो बहुत ही सिंपल था, हमने सॉल्व कर लिया। तो चलिए फिर से हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करने वाले हैं। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिंपल सा ये हमारा हो जाता है फाइव वाई स्क्वायर, और फिर से आप सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस में आपको यहाँ पे मिल जाता है थर्टी। इधर से मल्टीप्लाई करते हैं वन से तो कोई चेंज नहीं, ये आपका eight y square plus three, चूँकि वन से मल्टीप्लाई करने पर कोई चेंज नहीं होता है। नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास ये क्या होगा, एट वाई स्क्वायर और five y square, eight y square को इधर लाइए तो ये माइनस में हो जाता है एट वाई स्क्वायर। यहाँ पे आपके पास थ्री है पहले से और थर्टी को आप राइट साइड लेके जाएंगे तो ये माइनस में थर्टी हो जाएगा। अब यहाँ से आपको क्या मिलता है, यहाँ से डिफरेंस आपको मिल जाता है थ्री का, और बड़ा वाला आपका साइन है नेगेटिव तो आपका माइनस में आएगा माइनस थ्री वाई स्क्वायर, और यहाँ से आपको मिल जाता है माइनस में ट्वेंटी सेवन। तो देयरफॉर वाई स्क्वायर आपको क्या मिलता है, ये है ट्वेंटी सेवन माइनस में और माइनस थ्री आपका इधर राइट साइड आ जाएगा डिवाइड में, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई में राइट साइड जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। ओके, आप इसको कैंसिल आउट कर दीजिए तो माइनस से माइनस कैंसिल, थ्री से ट्वेंटी सेवन कैंसिल, आपको यहाँ पे क्या मिल जाता है, यहाँ पे मिल जाता है नाइन, राइट। तो नेक्स्ट स्टेप में हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं y whole square is equal to, ये देखिए नाइन को क्या लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे three whole square. Okay, therefore हमारे पास y का वैल्यू क्या आ जाता है, y का वैल्यू आ जाता है थ्री। तो ये हमारा हो गया आंसर, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम सेम प्रोसेस से सॉल्व करने वाले हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये हमारे पास नाइन से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे क्या हो जाता है नाइन एक्स स्क्वायर और नाइन नाइन जो एटी वन, ये हमारा माइनस में आएगा। इधर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव और ये हमारे पास फाइव एक्स स्क्वायर हमारे पास प्लस में रहेगा। एक्स स्क्वायर वाले टर्म्स को एक तरफ रखते हैं तो यहाँ पे नाइन स्क्वायर और फाइव हमारा इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा चूँकि राइट साइड प्लस में है। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, ये एटी वन को राइट साइड लेके गए तो क्या हो गया प्लस में एटी वन। और यहाँ पे देखिए डिफरेंस लेते हैं तो डिफरेंस हमारे पास क्या आता है फोर एक्स स्क्वायर और ये हम ऐड कर लेते हैं तो फाइव प्लस वन सिक्स और ये टू एट प्लस टू हमारे पास क्या हो गया टेन, तो क्या हो गया वन हंड्रेड एंड सिक्स। तो यहाँ से आप देखिए एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या मिलता है हमको, ये होता है one hundred and six upon four. ये फोर से डिवाइड हो रहा है क्या, आप चेक कीजिए। तो यहाँ पे अगर आप फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर से तो कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होगा, टू से डिवाइड होगा। यहाँ पे आपका टू हो जाता है और यहाँ पे आपका क्या हो जाता है फिफ्टी थ्री हो जाता है, ठीक है। तो ये हमको क्या मिल गया, हमको यहाँ पे मिल गया फिफ्टी थ्री अपॉन टू। तो ये देखिए ये हमारे पास x का वैल्यू क्या आएगा, ये स्क्वायर में है, स्क्वायर को आप राइट साइड लेके जाएंगे तो ये रूट हो जाता है, आपको पता होगा, ठीक है, आपने पढ़ लिया है पहले। तो ये हमारे पास क्या हो गया x is equal to root over fifty three upon two और ये हमारा हो जाता है आंसर, चूँकि ये रूट से बाहर आ नहीं सकता है। ओके, सेम हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, फिर से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इधर से पहले वन से कर देते हैं, ठीक है। तो वन से मल्टीप्लाई करते तो क्या आता है, ये हमारे पास आ जाता है थ्री वाई स्क्वायर और प्लस सेवन, यानी कि वन से मल्टीप्लाई करने पर कोई चेंज नहीं। टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारे पास आ जाता है टू वाई स्क्वायर प्लस ये हमारे पास फोर टू जा एट, ओके। वाई वाले टर्म्स को एक तरफ रखिए तो यहाँ पे थ्री वाई स्क्वायर माइनस में हमारे पास हो जाएगा टू वाई स्क्वायर और ये एट और सेवन को राइट साइड लेके गए तो माइनस में सेवन। अब देखिए यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास वाई स्क्वायर, ओके, चूँकि थ्री वाई में टू वाई चला गया y square, eight minus seven करेंगे तो क्या आएगा वन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, वाई का whole square is equal to यहाँ पे वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो therefore y is equal to हमारे पास क्या आ जाता है वन, और ये हमारा सॉल्व हो गया। So thanks for watching, have a glorious day ahead.